हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज मैं रेलवे के द्वारा एक बहुत ही अच्छी योजना के बारे में चर्चा करेंगे, जो कि युवाओं को स्वरोजगार प्रोवाइड करती है। तो दोस्तों, आइए ले चलते हैं आपको लैपटॉप की स्क्रीन पर। तो हम सबसे पहले गूगल क्रोम में जाएंगे और ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे गूगल खुल चुका है और इसकी साइड में हम डालेंगे रेल विकास योजना की डायरेक्ट लिंक डालते हैं और इस तरह से आप देख पा रहे होंगे कि रेल कौशल विकास योजना युवाओं को कुशल बनाना और देश को आगे बढ़ाना इसकी क्या है, योजना है। तो दोस्तों, आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे इस तरह से ये रेल कौशल विकास योजना की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो चुकी है और इस पे आप लोग ऊपर देख पा रहे होंगे ये चल रहा है कि छः एक दो हज़ार तेईस से इसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा और सात एक दो हज़ार तेईस से लेकर बीस एक दो हज़ार तेईस तक वनली केवल और केवल तेरह दिन तक ही आप इस पर अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों, आगे देखते हैं, हम इस पे चलते हैं। आप यहाँ पे कॉर्नर पे देख पा रहे होंगे, ये देखिए अप्लाई हेयर लिखा लिखाई दे रहा होगा, जिसमें लिखा है अप्लाई हेयर, यानी कि आप यहाँ जाके इस बटन पे क्लिक करेंगे तो आप अपने फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। आइए क्लिक करते हैं तो देखते हैं, जैसे हम क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरह का फॉर्म खुल के आएगा, जिसमें यहाँ पे ऊपर दिया है, ये देखिए अब कर्सर यहाँ पे नोटिफिकेशन नंबर मांगेगा, यहाँ पे स्टेट मांगेगा, आप अपना स्टेट डालिए, इंस्टीट्यूट का नाम डालिए, यहाँ पे सिलेक्शन होगा और जब ये खुलने लगेगा तब पूरा डिटेल आप इस पर फिल कर पाएंगे। दोस्तों, अभी फ़िलहाल हम इस पे चलते हैं गो बैक पे। अब और डिटेल से जान लेते हैं इसके बारे में दोस्तों। तो आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, जैसे हम इस पे नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पे लिखा हुआ है Rail Kaushal Vikas Yojana is a skill development programme for the unemployment youth of India, यानी कि जो युवा क्या है, बेरोजगार है, और उनके लिए ये चलाई जा रही है। इसके माध्यम से विभिन्न प्रकार की ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाएगी। तो कुछ जर्मन जनरल इन्फॉर्मेशन है दोस्तों, आप आइए इसके बारे में जानते हैं। तो जनरल इन्फॉर्मेशन ये तो ये देखिए जनरल इन्फॉर्मेशन क्या लिख के आता है, कैंडिडेट कैन अप्लाई हुए when notification for rail Vikas Kaushal issue in newspapers and on website. Registered candidate will also be advised through email, यानी कि आपको इसमें ईमेल ईमेल जैसे ही आप रजिस्टर करेंगे आपको ईमेल में नोटिफिकेशन मिल जाएगा और इस योजना के बारे में आप जब अप्लाई करते हैं तो <clears throat> ये Indian railway and ministry of skill development and and entrepreneurship के माध्यम से आपको ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाएगी। दोस्तों ये पूरी डिटेल आप यहाँ पे पढ़ लीजिएगा। यहाँ पे ये कुछ पंद्रह पॉइंट्स में पूरी डिटेल दी हुई है दोस्तों। तो इस तरह से पूरा डिटेल दिया हुआ है। अभी हम बैक चलते हैं और दूसरे पॉइंट्स की को देखते हैं। तो हु कैन अप्लाई, कौन अप्लाई कर सकता है इस योजना के लिए? तो दोस्तों इसके लिए एज लिमिट यानी कि ऐसा व्यक्ति जो 18 साल से 35 साल तक, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे 18 साल से, ये देखिए 18 साल से 35, मोर देन 35 ईयर तक का जो कोई भी भारतीय नागरिक हो वह इसमें अप्लाई कर सकता है। Candidate must have passed high school, यानी कि जो भी कैंडिडेट अप्लाई करेगा उसको हाई स्कूल यानी दसवीं पास होना ज़रूरी है। और भारत का इंडियन सिटीजन यानी कि भारत का नागरिक होना चाहिए। Candidate should be medically fit to undergone training, यानी कि वो मेडिकली पूरी तरह से फिट होना चाहिए, वो यानी कि उसकी फिटनेस बहुत ही अच्छी होनी चाहिए। फिट और मेडिकली में जो चीज़ें देखी जाएंगी वो है विजुअल यानी आँखों आँखों की कंडीशन अच्छी हो, हियरिंग सुनने वो अच्छी तरह सुनता हो, और मेंटल कंडीशन यानी कि दिमागी तौर पर वो पूरा फिट होना चाहिए दोस्तों। अब नेक्स्ट की बात करते हैं, अप्लाई हियर, कैसे अप्लाई कर सकता है बंदा कोई भी व्यक्ति। तो जैसे हमने इसके बारे में चर्चा हो चुकी है कैसे अप्लाई कर सकते हैं, तो हम आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे दोस्तों। और ये देखिए यहाँ पे इंस्टीट्यूट के बारे में बात करते हैं। तो इंस्टीट्यूट के बारे में यहाँ पे बहुत सारे इंस्टीट्यूट आपको दिखाई दे रहे हैं, जैसे supervisor training centre CB mechanical loco works NR में, ये लखनऊ उत्तर प्रदेश में है। इसका पूरा ईमेल और कॉन्टैक्ट नंबर दिया है। यहाँ पे आप वेल्डिंग, इलेक्ट्रिकल, फिर इसी प्रकार डब्ल्यू सी आर भोपाल में आप लोग वेल्डिंग देख पा रहे होंगे। इसी प्रकार से इसमें बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं जिसमें आप लोग यहाँ पर ये देखिए कुछ दोस्तों लगभग 94 इंस्टीट्यूट हैं जहाँ पे अलग-अलग कोर्स अलग अलग कोर्स की आपको ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाएगी। आइए दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक पे बात करते हैं कि नेक्स्ट टॉपिक क्या है। तो भाई ट्रेड्स, किस किस ट्रेड में आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए विभिन्न प्रकार के ट्रेड हैं, जैसे AC mechanic, bar bending, basics of IT, S N T and Indian railway, carpenter हो गया, communication network and surveillance system हो गया, कंप्यूटर बेसिक्स हो गया, कंक्रीटिंग कंक्रीटिंग हो गया, इलेक्ट्रिकल हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन हो गया, फिटर्स हो गया, instrument mechanic, electrical and electronics, machinist, refrigeration and AC technician, mechatronics, track laying, welding, इतने सारे यहाँ पे ट्रेड्स दिए गए हैं और इन ट्रेड ट्रेड में आपको ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाएगी। नेक्स्ट बात करते हैं एप्लीकेशन स्टेटस की। तो दोस्तों जब आपका फॉर्म फिल हो जाएगा तो आप, आप यहाँ पे ईमेल आईडी डालेंगे और पासवर्ड डालेंगे तो आपके एप्लीकेशन की स्थिति पता चल जाएगी कि आपने जिस ट्रेड पे अप्लाई किया है उस ट्रेड में आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है। दोस्तों आगे बात कर लेते हैं ट्रेनिंग। ट्रेनिंग तो इस तरह से ट्रेनिंग में सेम दिखाया गया है, आपकी पूरी फीडबैक दिखाया जाएगा। एंड डाउनलोड्स की बात कर लेते हैं तो दोस्तों यहाँ पे जब आप अप्लाई कर रहे होंगे तो यहाँ पे कुछ आपको फॉर्मेट दिए हुए हैं, जैसे मेडिकल certificate का प्रोफार्मा दिया हुआ है, को किस तरह से आपको गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाना और वहाँ प्रोफार्मा देना है और वहाँ से साइन करवाना है अपने आप को, अपने मेडिकल फिटनेस बनवानी है। फिर ऑफलाइन अगर कोई फॉर्म भरता है उसके लिए क्या फॉर्मेट रहेगा, एफिडेविट भी बनवाना पड़ेगा दोस्तों। तो तीन ये फॉर्मेट दिए हुए हैं जो आपको बनवाना अनिवार्य रूप से है। फिर नोटिफिकेशन की बात करें तो दोस्तों इस तरह से जब भी कोई वैकेंसी आती है तो यहाँ पे पूरा नोटिफिकेशन दिखता है, उसका notification number, notification date, start apply और लास्ट डेट। जो अभी ऊपर दिख रहा था सबसे शुरू में आप लोगों ने देखा होगा, तो जो चीज़ें रिक्वायरमेंट मांग रहा था चारों चीज़ों, ये यहाँ से आपको मिल जाएंगी। ये छः तारीख को ओपन हो रही है दोस्तों। फिर इसके बाद अनाउंसमेंट है, अगर कोई नया अनाउंसमेंट आता है तो वो आपको यहाँ से मिल जाएगा। और फिर एफ ए क्यू यानी फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन, अगर आपके पास कोई दिमाग में कोई क्वेश्चन चल रहा है दोस्तों, जैसे what is the registration process of the training, तो इसका आंसर है candidate are advise to log in the website and select apply online, then follow the instruction carefully step by step completing and submission of application. तो ये पूरे जितने भी आपको कोई भी डाउट है तो इस तरह से पूरे डाउट आपके सारे यहाँ पे क्वेश्चन और आंसर्स आपको दिए हुए हैं। ये इस तरह से पूरा आपको यहाँ पे दिखाया गया है। फिर इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है कॉन्टैक्ट अस। अगर आपको कोई समस्या होती है तो आप यहाँ पे अलग-अलग स्टेट के, यहाँ पे अलग-अलग सिटी के इंस्टीट्यूट नेम और उनकी कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल आईडी दिए हैं दोस्तों, तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ से उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। 94 इंस्टीट्यूट दिखाए थे हमने, तो यहाँ पे 94 इंस्टीट्यूट की पूरी डिटेल दी हुई है।
तो इस तरह से ये पूरा यहाँ पे आपको जानकारी दी गई है दोस्तों। ये यहाँ पे नोटिफिकेशन चल रहा है चल रहा है, ये हमने आपको पहले भी बताया था। ये देखिए मैं यहाँ से हाईलाइट कर रहा हूँ। तो ये इस तरह से ये सारी डिटेल आपको ध्यान में देखना है। दोस्तों आई होप ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। तो दोस्तों EPS ACADEMY के इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, जिससे और साथ ही बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए। Have a nice day.